घड़ी की सुइयाँ सबके लिए बराबर दौड़ती हैं और सबके पास समय भी बराबर होता है, लेकिन ये आप पर डिपेंड करता है कि आप अपने समय को कैसे यूज़ कर रहे हैं। किसी भी एग्ज़ाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनके पास टाइम की कमी होती है, कोई जॉब कर रहा है, कोई ट्यूशन्स पढ़ा रहा है। आज मैं आपको मिलाने वाली हूँ एक ऐसे गेस्ट से जिन्होंने एक जॉब में रहते हुए एमपी पीजीटी की तैयारी की और साथ में सफलता भी प्राप्त की। तो चलिए आइए मिलते हैं मिस्टर अरुण कुमार से। अरुण जी welcome, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। अरुण जी सबसे पहले बारे में कुछ बताइए, हमारे स्टूडेंट्स को अपना इंट्रोडक्शन दीजिए।
मेरा नाम Arun Kumar Rajauriya है। मैं ग्वालियर ज़िले के एक छोटे से गांव का रहने वाला हूँ। मैं एक मध्यम वर्गीय परिवार से बिलोंग करता हूँ और गांव में ही खेतों में काम करते हुए मैं बड़ा हुआ। मेरी प्रारंभिक शिक्षा गांव के स्कूल में ही हुई। उसके बाद ग्रेजुएशन में मैंने बीसीए किया, बाद पीजी एम इंग्लिश से की, ग्वालियर में जीवाजी यूनिवर्सिटी से, और फिर बीएड किया और साथ में ही कंपटीशन की तैयारी भी करता रहा।
जी।
जी।
अच्छा, ये बताइए आपकी MP PGT में कौन सी रैंक थी?
मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती परीक्षा में मेरी 251 रैंक रही। जी।
आपसे जानना चाहूँगी कि आपने जो अपनी प्रिपरेशन की वो कैसे की, उसके बारे में थोड़ा डिटेल में बताइए, आपने प्रिपरेशन कैसे की?
मैम, यहाँ पे मैं थोड़ा विस्तार में बात करना चाहूँगा
हम्म।
कि जब मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 निकली हुई थी, उस टाइम पे मैं ऑलरेडी एक गवर्नमेंट जॉब में था। मध्य प्रदेश जेल प्रहरी पोस्ट पे मैं सागर ज़िले में पोस्टेड था। और आ, बता दूं मैं कि पुलिस की नौकरी में रहते हुए वर्ग एक की तैयारी करना मेरे लिए काफ़ी संघर्षपूर्ण रहा। अब तैयारी मैंने कैसे की इसके बारे में आपको बताऊंगा कि सबसे पहले मैंने वर्ग एक की का जो सिलेबस है वो मैंने एक पेज पे नोट किया। नोट करने के बाद मैं जहाँ पे सोता हूँ वहाँ पर मैंने उसको चिपकाया। अब जब भी सोते जागते उठते बैठते मैं जब भी मैं उस पर नज़र पड़ेगी, मेरी नज़र तो पड़ेगी ऑब्वियसली, तो मुझे वो सिलेबस रट गया। और उसके बाद सिलेबस के प्रत्येक टॉपिक को डीप स्टडी किया।
और मैं अपने माध्यम से बताना चाहूँगा कि मैम आपके, आपका जो यूट्यूब चैनल है उस पर वर्ग एक के सिलेबस के प्रत्येक वीडियो डिटेल्स आपके यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है और आपके वीडियो से मुझे काफ़ी हेल्प मिली।
हम्म
मैं या फिर यूँ कहूँ कि आपके वीडियो देखकर ही मैं आज उच्च माध्यमिक शिक्षक हूँ। मैम इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ और इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा।
thank you.
Thank you.
लेकिन मैं यहाँ पे एक बात कहना चाहूँगी कि टीचर आपको केवल गाइडेंस दे सकता है, आपको मटेरियल प्रोवाइड करा सकता है, लेकिन पढ़ना खुद आपको होता है। तो जो मेन क्रेडिट है वो आपको और आपकी मेहनत को ही जाता है कि आपने कम टाइम में फोकस के साथ, कंसिस्टेंसी के साथ अपनी स्टडी की और एग्ज़ाम क्रैक किया। But thank you once again.
उसके बाद मैं आपको बताऊँ कि जो सिलेबस के जो टॉपिक हैं उनको मैंने डीपली यूट्यूब से वीडियो देखे हैं, उसके बाद गूगल, विकिपीडिया, टेलीग्राम और जो ओल्ड पेपर होते हैं वो निकाले और you UGC, NET, JRF इनके भी जितने भी सारे ओल्ड पेपर हैं वो सारे मैंने निकाल के नेट से के मार्केट से ख़रीद के और उनके खुद के छोटे छोटे नोट्स बनाए। जैसे आप यूट्यूब पे चैन वीडियोज देखते हो कोई, आपको वर्ग एक का पूरा सिलेबस मिल जाएगा, पूरे सिलेबस की वीडियो मिल जाएंगे। उन वीडियोज को आपको क्या करना है, पॉज कर करके खुद के छोटे छोटे नोट्स बनाने हैं। तो उससे होगा क्या कि आप जब रिवीजन करोगे तो आपको वीडियो दोबारा नहीं देखने पड़ेंगे, बस आपने जो नोट किए हैं उनको आप रिवाइज कर लो। तो ऐसे करके मैंने छोटे छोटे नोट्स बनाए। ग्रामर के लिए मैंने ल्यूसेंट की ग्रामर और एक बुक आती है लर्न टू राइट के नाम से, बीबी जैन राइटर हैं उसके, एक वो किताब ली। और उसके अलावा एक और बुक थी उपकार की ग्रामर। ये तीनों बुक्स से मैंने ग्रामर की तैयारी की और ग्रामर के भी मैंने खुद के छोटे छोटे नोट्स बनाए और अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश की, हंड्रेड परसेंट। और मेरे मन में जब भी मैं सोता था तो वो सिलेबस नज़र आता था मुझे। मैं जो भी कुछ पढ़ रहा हूँ वो मन में सो रहा हूँ, सपने में मुझे ये सब चीज़ें दिखती थी। मतलब इतना जुनून था मेरा नौकरी के प्रति, मुझे ऐसा लगता था कि मुझे ये नौकरी चाहिए और तैयारी फिर ऑटोमेटिकली होती गई।
आपकी जो स्टडी टाइम था वो टोटल कितने आवर्स आप स्टडी में देते थे, कितने घंटे पढ़ते थे आप?
मैम आठ नौ घंटे नौकरी करने के बाद घर पे आके मैं सारे काम करता। मैं चार से पाँच घंटे मैं पढ़ाई के लिए टाइम निकाल लेता था। और यहाँ पे मैं अपनी राय अगर दूँ तो मैं तो ये मानता हूँ कि पढ़ाई करने के लिए आपको घंटे मायने नहीं रखते, आपको उस नौकरी के प्रति जुनून कितना है वो ज़्यादा मायने रखता है। अगर आपको नौकरी के प्रति जुनून है तो एक घंटे में भी आप इतना पढ़ लोगे कि चार घंटे कम पड़ जाएं। अब जो घंटे गिनते हैं वो क्या पढ़ते हैं, किताब सामने रखी है और आपका मन कहीं और है, ऐसा पढ़ना थोड़ी मायने रखता है नौकरी के लिए। आपके मन में जुनून होना चाहिए, घंटे मायने नहीं रखते। और मैं अपनी बता दूं तो चार पाँच घंटे मैं आपको बता चुका कि चार पाँच घंटे मैं पढ़ता था, पर पूरे जुनून के साथ।
बहुत बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट्स पढ़ते पढ़ते you know distract होने लगते हैं, मन नहीं लगता या फिर ये लगता है कि अब सिलेक्शन नहीं होगा, बहुत टाइम से जो तैयारी कर रहे हैं उनके साथ ऐसा होता है। आपके साथ कभी ऐसा हुआ? तो आप जब डिस्ट्रैक्ट होते थे तो खुद को मोटिवेट करने के लिए आपने क्या किया? क्या करते थे आप खुद को मोटिवेट करने के लिए?
मैम पढ़ाई के टाइम पर डिस्ट्रैक्ट होता था मैं, सभी स्टूडेंट होते हैं वो डिस्ट्रैक्ट होते हैं, मैं भी होता था।
हम्म।
तो मैंने इसका एक इलाज निकाल रखा था कि एक पेज पर मैंने अपनी छोटी छोटी कमियां लिख रखी थी कि जो कुछ जो कुछ कमी मेरे अंदर थी या फिर जो चीज़ें मुझे मोटिवेट करें। जैसे मान के चलो, जैसे मैंने क्रम वाइज करके एक पेज पे लिख रखा था कि मेरे साथ के हमारे जैसे रिश्तेदार हुए, घर के हुए, वो मेरा मजाक बनाते थे, तो उनसे मुझे लड़ना नहीं है, मुझे उनको कुछ करके दिखाना है, ये लिख रखा है। दूसरे नंबर पे
हम्म।
घर में बड़ी बड़ी नौकरियां थीं, मैं जेल प्रहरी था, तृतीय श्रेणी की पोस्ट। तो जब भी मैं रिश्तेदारी वगैरह में जाता तो मुझे बड़ा छोटा फील होता था, ऐसा लगता था कि मैं क्या हूँ, एक पहरेदार हूँ। ये सब चीज़ें मैंने नोट कर रखी थी। और जब भी मैं डिस्ट्रैक्ट होता था, जब भी मेरा मन विचलित होता, पढ़ने में मन नहीं लगता, तो मैं बस उसको पढ़ लेता। पढ़ने के बाद फिर से मेरे मन में आग लग जाती एकदम से, नहीं अब मुझे पढ़ना है, कुछ करके दिखाना है।
और सबसे बड़ी बात,
हम्म।
मैं मन में जब भी मेरे पढ़ाई के प्रति इधर उधर मन भटकता था तो एक चीज़, एक बात याद रख लेता अपने माँ बाप को। मेरे माँ बाप ने मेरे लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, वो बेचारे दिन रात खेतों में काम कर रहे हैं और मैं क्या कर रहा हूँ। मतलब आप अपने माँ बाप को याद कर लोगे जब भी आपका मन कहीं भटक रहा है तो फिर आपका मन नहीं भटकेगा। और मैं जब भी इस चीज़ को याद करता तो मेरे मन में फिर से वो जुनून पैदा हो जाता।
अभी नेक्स्ट MP PGT का जो एग्ज़ाम है वो आने वाला है बहुत जल्द, तो जो स्टूडेंट्स एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए कुछ कहना चाहेंगे या उनको कोई टिप देना चाहेंगे?
जो स्टूडेंट कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनसे मेरा सबसे पहले यही कहना है कि आप जो भी तैयारी कर रहे हो आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना है और पूरी ताकत, पूरी ईमानदारी उस लक्ष्य के प्रति आपको झोंक देना है। कई सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, मैं भी करता था ये, कि पढ़ाई कर रहे हो, पास में मोबाइल रखा है, व्हाट्सएप पे कोई मैसेज आया, दो पेज पढ़े या फिर एक पेज पढ़ा और व्हाट्सएप पे कोई मैसेज आ जाए तो आप वो व्हाट्सएप चेक करने में लग गए, फिर उसके बाद मैसेज पे मैसेज देखे जा रहे हो, मैसेज कर रहे हो, चैटिंग चालू हो गई, या फिर बीच में किसी का फ़ोन आ जाए, बस किताब छोड़ी, घंटों बातें चल रही हैं। ऐसे पढ़ाई नहीं होती है। पढ़ाई अगर आपको करना है तो आपको अपनी पूरी ताकत उस पढ़ाई में, उस तैयारी में झोंकना है। ये आप जितनी भी सांसारिक सुख सुविधाएँ हैं उनको त्यागना पड़ेगा आपको, और एक रूम में आपको कुंडी लगा के बस आपको अपनी किताबों से दोस्ती करना है। आपके अंदर जिस दिन ये जुनून पैदा हो गया कि भाड़ में जाए दोस्ती यारी नाते रिश्तेदार और सारी सुख सुविधाएं, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे तो ये नौकरी चाहिए, बस उसके बाद आपके मन में अपने आप जुनून ये पैदा हो जाएगा। और नौकरी के लिए आपको किसी दूसरे को दिखा के तैयारी नहीं करना है। मैं जब जेल प्रहरी की तैयारी कर रहा था, उसके पहले की बात करूं मैं, जब मैं ग्वालियर में रहता था तो मैंने भी दो तीन साल ऐसी बर्बाद किए दोस्तों के साथ घूमना फिरना। मुझे अकल आई, मेरे छोटे भाई मेरे से तीन साल छोटा है, उसकी नौकरी लग गई, तो मेरे मेरी अंतरात्मा जगी, मुझे लगा कि नहीं देखो मेरे से छोटे की नौकरी लग गई और मैं ऐसी घूमने में बर्बाद बर्बाद कर रहा हूँ अपना समय।
जी।
मैं ईमानदारी के साथ बता रहा हूँ आपको, मैंने सिर्फ तीन महीने, ओनली तीन महीने जैसे मैंने आपको बताया, पूरी मेहनत, ईमानदारी और लगन के साथ रूम की कुंडी लगाई और मुझे दुनियादारी से कोई मतलब नहीं, मैंने सिर्फ अपनी किताबों से मतलब है कि मुझे अपने आप से। ऐसे मैंने सिर्फ तीन महीने तैयारी की और तीन महीने में मैं जेल प्रहरी बन गया।
मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जैसे कि आप पहले भी जॉब में थे, ये आपकी सेकंड जॉब है, तो आगे भी किसी एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे या फिर आप इसी को कंटिन्यू करेंगे?
मैम, मैं अपनी फ्यूचर प्लान की बात करूँ तो मैं बताना चाहूँगा कि मेरा सपना था कि मैं उच्च माध्यमिक शिक्षक बनूं, तो भगवान की कृपा और बड़ों के आशीर्वाद से आज मैं उस पोस्ट पे हूँ। अब मेरा सिर्फ एक ही सपना है कि मैं एक आदर्श और सिद्धांतवादी शिक्षक बनूं। जो शासकीय विद्यालय हैं उनमें गरीबों के बच्चे पढ़ने आते हैं, तो हमें पूरी मेहनत, पूरी ईमानदारी के साथ उनको वो शिक्षा देनी है ताकि वो अपना भविष्य बना पाएँ। एक शिक्षा ही है जिसके द्वारा वो बच्चे वो सब पा सकते हैं जो एक सफल नागरिक पाना चाहता है। और उन बच्चों का फ्यूचर हम पे डिपेंड करता है। हम हम अगर उनको पूरी ईमानदारी के साथ अगर शिक्षा देंगे, पढ़ाएँगे उनको, तो वो अपना बेहतर कैरियर बना सकते हैं। मैं भी अपना पूरा जीवन इसी प्रयास में लगाऊँगा। मेरा बस यही सपना है।
एग्ज़ाम के टाइम पे बहुत प्रेशर होता है स्टूडेंट्स के ऊपर, तो कोई भी एक टिप जो स्टूडेंट्स याद रखें एग्ज़ाम के टाइम पे, जो आपने फ़ील किया हो कि बहुत इम्पोर्टेंट होता है, तो कुछ शेयर करना चाहेंगे?
आपको सबसे पहले ये ध्यान रखना है कि अब एग्ज़ाम में माइनस मार्किंग हो गई है, तो जब भी आप आंसर टिक करो तो सोच समझ के टिक करना, क्योंकि माइनस मार्किंग है अब। सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है। और एग्ज़ाम देते टाइम पे सबसे बड़ी गलती स्टूडेंट क्या करते हैं, मेरे साथ भी होता था वो, कि जब भी मैं एग्ज़ाम देने जाता तो डर लगता था, और उस डर की वजह से जो कुछ भी पढ़ा है कई सारे क्वेश्चन गलत हो जाते।
जी।
बाहर जब एग्ज़ाम देने के बाद जब हम बाहर निकलते तो ऐसा लगता, बताओ इतना छोटा सा क्वेश्चन गलत हो गया मेरे से। ये तो वो जो क्वेश्चन आपसे गलत होते हैं वो आपके डर की वजह से होते हैं, आपकी कॉन्फिडेंस की कमी की वजह से होते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना कॉन्फिडेंस डेवलप करना है। आपको क्या करना है, जैसे आप कॉम एग्ज़ाम हॉल में एग्ज़ाम देते हो ना, वैसे ही आपको घर पे प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस सेट लगा सकते हो आप। जैसे एग्ज़ाम में आप पेपर देते हो, उसी टाइप से ऑनलाइन पेपर आते हैं। ऑनलाइन पेपर की प्रैक्टिस करो तो आपको इतनी प्रैक्टिस हो जाएगी, इतना कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाएगा कि आप एग्ज़ाम में जब जाओगे तो आपको ये लगेगा कि मैं घर में बैठ के एग्ज़ाम दे रहा हूँ, है ना। और अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करना है आपको। उसके बाद एग्ज़ाम देने जाओ और मन में ये रखो कि मैंने तो अपना हंड्रेड परसेंट दिया है, बाकी सब भगवान जो करें मेरे साथ।
थैंक यू अरुण जी, बहुत अच्छी बात कही आपने। यहाँ मैं अपने व्यूअर्स को बताना चाहूँगी कि अरुण जी अपने एक्स्ट्रा टाइम में उनका एक चैनल भी है लर्न विद राजौरिया सर, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और आप लोग एक बार ज़रूर चेक करें, जिसमें वो बहुत ही अच्छी मोटिवेशनल योगा प्राणायाम से रिलेटेड वीडियोस डालते हैं, इंग्लिश की क्लास नाइन टू ट्वेल्थ से रिलेटेड वीडियोस भी डालते हैं, तो एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा।
जी।
And Arun ji thank you so much हमारे चैनल पर आने के लिए और मेरे जो व्यूअर्स हैं उनको मोटिवेट करने के लिए। Thank you so much.